तो चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि जो एम बी आर आता है उसको जी पी टी में कैसे कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा HDD जो है एम बी आर में है। तो यहाँ पे देखिए पहले आपको क्या करना है, सर्च में जाना है। सर्च में जाने के बाद आपको यहाँ पे सी एम डी टाइप करना है, उसको ओपन करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा सी एम डी ओपन हो गया। अब यहाँ पे टाइप करना है आपको डिस्क पार्ट। टाइप करने के बाद आपको देखिए एंटर करना है। उसके बाद देखिए आपको टाइप करना है लिस्ट डिस्क। तो यहाँ पे देखिए आपके जितने भी यहाँ पे देख पाएंगे आप लोग। तो यहाँ पे देखिए मेरा जी पी टी दो है, लेकिन ऊपर वाला एम बी आर है। तो मैं इसको कैसे कन्वर्ट करता हूँ वो बताता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे देखिए मेरा डिस्क जीरो जो है एम बी आर में है। तो मैं इसको देखिए यहाँ पे सेलेक्ट डिस्क जीरो पे, तो यहाँ पे पहले एक डिस्क सेलेक्ट करना है आपको। सेलेक्ट करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे क्लीन टाइप कर देना है। तो जैसे क्लीन हो जाएगा, क्लीन होने के बाद आपको देखिए यहाँ पे माई पीसी में जाना है। उसके बाद देखिए आपको मैनेज के ऊपर क्लिक करना है। मैनेज के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट में जाना है। डिस्क मैनेजमेंट में जाने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे पॉपअप हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जीपीटी का आ गया ऑप्शन। अब यहाँ पे मैं इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे जीपीटी इसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आपको जीपीटी में कन्वर्ट करना है।